Hey guys, welcome back to channel. So आज इस वीडियो में देखेंगे वीकली अपडेट्स और जानेंगे वो लेवल्स जो आप एज ए ट्रेडर अपने ट्रेड के लिए आगे कंसीडर कर सकते हैं, क्योंकि नेक्स्ट वीक से हमारा जो Q2 results आने शुरू हो जाएंगे तो आपको कुछ स्कैल्प और पोजिशनल ट्रेड के अपॉर्चुनिटी आगे यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप ऐसे अपडेट्स हमेशा पाने के लिए हमारा ये चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे सब्सक्राइब का बटन है, इसके साथ ही साथ आपको बेल आइकन ऑन रखना है जिससे आपको हमारा अपडेट्स के सारे डिटेल्स सबसे पहले देखने को मिलेंगे। तो चलिए आज का ये वीडियो यहीं पे हम शुरू करते हैं। तो गाइस अगर बात की जाए तो वीकली बेसिस पे हमें ओवरऑल ब्रॉडर मार्केट यहाँ पे इंडेक्स को आउट परफॉर्म करता हुआ देखने को मिला। मिड कैप अराउंड 0.8% और स्मॉल कैप अराउंड 0.6% के ऊपर हमें यहाँ पे क्लोज होता हुआ दिखा। इवन हम देख सकते हैं, जैसा कि आप यहाँ पे इस चार्ट से देख पा रहे होंगे कि सेंसेक्स ऑलमोस्ट 2% यहाँ पे ब्रेक हुआ है और निफ्टी अपने हाई से यहाँ पे ऑलमोस्ट 2 to 2.5% नीचे ट्रेड कर रहा है। सो गाइस अभी अगर मार्केट को यहाँ से रिकवर करना हो तो यहाँ पे 17,500 का सस्टेन होना हमारे लिए काफ़ी क्रूशियल है। और अगर बात की जाए तो BANKNIFTY भी यहाँ पे एक क्रूशियल लेवल पे आके खड़ा हुआ है, क्योंकि यहाँ पे निफ्टी 100 से और 500 का जो इंडेक्स है उससे भी कुछ ज़्यादा सपोर्ट हमें नहीं देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे बैंकिंग स्टॉक्स का अच्छा परफॉर्म करना मार्केट के लिए काफ़ी क्रूशियल बन जाता है। और अगर बात की जाए तो सेक्टर्स के बेसिस पे इस बार हमें सबसे अच्छा यहाँ पे PSU banking stocks में परफॉर्मेंस देखने को मिला, जिसके बेसिस पे आपको यहाँ पे 37,000 का एक बेस आगे यहाँ पे BANKNIFTY में फॉर्म होता हुआ दिखाई दे सकता है, जिसके बारे में आगे हम ज़रूर डिस्कस करेंगे। और अगर बात करें तो यहाँ पे ऑटो सेक्टर फिर से यहाँ पे फ्लैट क्लोज हुआ और फार्मा सेक्टर में सरप्राइजिंगली हमें इस बार एक अपसाइड को देखा। सो गाइस अगर आप यहाँ पे एटलीस्ट 6 to 8 months के लिए फार्मा स्टॉक होल्ड कर सकते हैं तो आप करंट लेवल से भी यहाँ पे थोड़ी बहुत बाइंग करना कंसीडर कर सकते हैं। इन केस अगर आपके पास कुछ IT stocks में एक्सपोजर है तो आपको थोड़ा कॉशियस होना होगा, क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट स्पेशली नैस्डैक में अगर यहाँ पे थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग आगे हमें देखने को मिले तो ये जो IT index है थोड़ा और हमें प्रॉफिट बुकिंग के वजह से नीचे आता हुआ देखने को मिलेगा। और जैसा कि प्रीवियसली हमने आपसे डिस्कस किया था कि यहाँ पे ग्लोबल मार्केट में जो एनर्जी क्राइसिस है उसका फायदा यहाँ पे आपको एनर्जी स्टॉक्स में ज़रूर देखने को मिलेगा, क्योंकि डिमांड काफ़ी ज़्यादा है और सप्लाई कम है, तो आपको एनर्जी स्टॉक्स में थोड़ी बहुत रैली आगे भी एक्सटेंड होता हुआ देखने को मिल सकता है। तो गाइस यहाँ पे अगर मार्केट बढ़ता है तो आपको इसका एक नतीजा यहाँ पे मेटल सेक्टर में देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे मेटल सेक्टर हमारा जो इकोनॉमी है उसका ग्रोथ को रिप्रेजेंट करता है, तो आपको यहाँ पे थोड़ी बहुत अपसाइड करंट लेवल से भी देखने को मिल सकता है। तो गाइस जिन लोगों का टारगेट है यहाँ पे वो लोग एटलीस्ट 1 to 2 weeks के लिए स्टॉक होल्ड कर सकते हैं। वो लोग मेटल स्टॉक पे अपना जो प्रीवियस डे का लो है उसको ऐसे स्टॉप लॉस कंसिडर कर सकते हैं और इस लेवल से भी आपको थोड़ी बहुत बाइंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पे एटलीस्ट 5% का टारगेट के लिए जरूर दिखाई दे सकता है। इनकेस अगर हम NIFTY और BANKNIFTY के लेवल्स पे बात करें तो आप करंटली देख सकते हैं NIFTY ने फ्राइडे को एक डोजी कैंडल के फॉर्मेशन के साथ यहाँ पे क्लोजिंग दिया है। सो गाइस क्योंकि यहाँ पे 17,500 का लेवल हमने सस्टेन किया है तो आपको इस लेवल पे एक नियर टर्म सपोर्ट का फॉर्मेशन होता हुआ देखने को मिलेगा। जैसा कि आप सब देख सकते हैं 17,500 के लेवल्स पे पुट साइड पे ऑलमोस्ट 57,000 से भी ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट कॉन्ट्रैक्ट का बिल्डअप है और इस लेवल पे मोर देन 21,000 पुट कॉन्ट्रैक्ट्स को हम ऐड होता हुआ देख सकते हैं। सो गाइस अगर यहाँ पे मंडे को मार्केट थोड़ा गैप अप ओपनिंग दे तो 17,500 हमारे लिए एक नियर टर्म सपोर्ट की तरह काम करेगा और अगर कंसिडर करें तो आपको नीचे के साइड 17,400 का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट अभी के लिए यहाँ पे देखने को मिल सकता है, क्योंकि 17,400 के ऊपर ऑलमोस्ट 40,000 पुट कॉन्ट्रैक्ट्स यहाँ पे ऐड हुआ है। सो ये लेवल हमारे लिए एक बेस की तरह नेक्स्ट वीकली एक्सपायरी तक काम कर सकता है। इनकेस जो लोग यहाँ पे कॉल साइड में ट्रेड लेना कंसिडर कर रहे हैं उन्हें बता दें कि 17,500 के सस्टेन होने पे और अगर मंडे को यहाँ पे ओपनिंग 17,600 के ऊपर आता है तो आपको नियर टर्म रेजिस्टेंस यहाँ पे 17,600 पे देखने को मिलेगा, क्योंकि इस लेवल पे more than 25,000 call contracts add हुआ है और 55,000 से भी ज़्यादा हम ओपन इंटरेस्ट कॉन्ट्रैक्ट्स इस लेवल पे करंटली देख सकते हैं। और जो लोग यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस को कंसीडर करें उन्हें बता दें कि 17,700 पे सबसे ज़्यादा 73,000 ओपन इंटरेस्ट कॉन्ट्रैक्ट का एक बिल्डअप हमें देखने को मिलता है। सो गाइस इन केस अगर 17,600 के ऊपर आपको नेक्स्ट कुछ पीरियड में एक क्लोजिंग देखने को मिले तो आप यहाँ पे थोड़ा सा रिस्क लेते हुए यहाँ पे आउट ऑफ the money जाके एक्सपायरी के लिए 17,700 का कॉल यहाँ पे बाई साइड में कंसीडर कर सकते हैं। इनकेस अगर हम देखते हैं OI buildup को तो अभी के लिए 17,500 और उसके जस्ट नीचे यानी 17,400 के लेवल्स पे थोड़ी बहुत पुट राइटिंग हमें देखने को मिलता है, लेकिन क्योंकि करंट लेवल्स पे 17,500 पे यहाँ पे पुट और कॉल कॉन्ट्रैक्ट्स ऑलमोस्ट यहाँ पे सेम लेवल्स पे हैं तो आपको 17,600 के रिक्लेम होने के बाद ही आपको 17,500 का call in the money buy करना कंसीडर करना है। तब तक आप थोड़ा वेट कीजिए, क्योंकि अगर इस लेवल से कोई प्रॉफिट बुकिंग आए तो आपको यहाँ पे एक शार्प फॉल 17,500 के नीचे जरूर देखने को मिल सकता है। इनकेस जो लोग BANKNIFTY में यहाँ पे ट्रेड लेते हैं उन्हें बता दें कि 38,000 अभी भी हमारे लिए एक क्रूशियल रेजिस्टेंस लेवल बना रहेगा, क्योंकि OI data के बेसिस पे यहाँ पे अराउंड 60,000 से भी ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट कॉन्ट्रैक्ट्स हमें देखने को मिलता है और और एक बात, यहाँ पे सबसे ज़्यादा कॉल राइट कॉल हमें ऐड होता हुआ भी देखने को मिलता है। सो गाइस नेक्स्ट एक्सपायरी के लिए हमारा अपसाइड यहाँ पे 38,000 पे लिमिटेड है। और जो लोग यहाँ पे इमीडिएट रेजिस्टेंस को कंसीडर करना चाहें तो 37,300 के रिक्लेम होने के बाद उन्हें 37,500 पे next immediate resistance bank Nifty में दिखाई दे सकती है। और कोई भी अगर प्रॉफिट बुकिंग आए ग्लोबल मार्केट की वजह से तो आपका जो अगला सपोर्ट रहेगा वो होगा 37,000 पे, क्योंकि इस लेवल पे मैक्सिमम पुट कॉन्ट्रैक्ट्स ऐड हुआ है और 43,000 से भी ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट कॉन्ट्रैक्ट्स हम यहाँ पे बिल्डअप होता हुआ देख सकते हैं। जैसा कि इस सपोर्ट लेवल से आप देख सकते हैं 37,000 के जस्ट नीचे 36,950 पे इसने एक सपोर्ट फॉर्म किया था और अभी भी क्लोजिंग के बेसिस पे हम इस लेवल की काफ़ी ऊपर चल रहे हैं। तो गाइस जब तक 37,000 का लेवल नहीं टूटता तो कोई भी फ्रेश सेलिंग करने से इसमें अवॉइड करें। और इस चीज़ को अगर आप OI buildup से समझना चाहें तो आप देख सकते हैं 37,000 पे अभी भी एक ह्यूज पुट राइटिंग है। तो गाइस अभी अगर हम इवन फ्लैट ट्रेड करते हैं BANKNIFTY में तो आपको 37,000 पे यहाँ पे इन the money जाके कॉल्स बाई करना काफ़ी प्रॉफिटेबल साबित हो सकता है। अभी के लिए ऊपर के लेवल्स पे पुट थोड़ा सेलिंग साइड पे यानी पुट अनवाइंडिंग चल रही है, तो जब तक ये पुट अनवाइंडिंग खत्म ना हो तो आपको कोई भी एग्रेसिव ट्रेड 37,500 के लेवल्स पे कॉल साइड में लेने से अवॉइड करना है। सो गाइस इन सब के बाद अगर बात करें कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स पे तो यहाँ पे नेक्स्ट वीक हमें अक्टूबर 6 to 8 के बीच आरबीआई का मॉनिटरी कमेटी मीटिंग होता हुआ देखने को मिलेगा, जिसमें आरबीआई यहाँ पे रिपो रेट और रिवर्स रिपो रेट के ऊपर कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजन यहाँ पे ले सकता है। और जैसा कि एक्सपेक्ट किया जा रहा है मार्केट का जो वॉल्यूम है और लिक्विडिटी है उसे देखते हुए यहाँ पे आरबीआई रिपो और रिवर्स रेपो रेट को यहाँ पे सिमिलर रेट पे अनचेंज रखता हुआ हमें देखने को जरूर मिल सकता है। और इसके चलते यहाँ पे सिस्टम में जो लिक्विडिटी है वो सफिशिएंट बनी रहेगी, तो आपको कोई भी इसके बेसिस पे पैनिक सेलिंग करने से अवॉइड करना है। तो गाइस जो अगला न्यूज़ रहेगा वो होगा Crude Oil और ओपेक मीटिंग। जैसा कि एक्सपेक्ट किया जा सकता है नेक्स्ट वीक जो ओपेक प्लस मीटिंग होने वाला है उसमें प्रोडक्शन आउटपुट बढ़ाने के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया जा सकता है, लेकिन ये क्वाइट अनलाइकली है कि ऐसा कुछ डिसीजन लिया जाए कि जिसके बेसिस पे प्रोडक्शन आगे बढ़ता हुआ हमें दिखे। और इंडिया जैसे कंट्री जो कि नेट में ऑयल इंपोर्ट करते हैं, ये इंडिया के लिए काफ़ी नेगेटिव साबित हो सकती है। पिछले कुछ पीरियड में हमने जैसा कि देखा इंटरनेशनल बेंचमार्क ऑयल प्राइस बढ़ने की वजह से यहाँ पे Crude oil almost $80 पर बैरल के ऊपर आ चुका है और अगर ऐसा ही चलता रहा, अगर यहाँ पे प्रोडक्शन नहीं बढ़ता, उसे यहाँ पे अगर लिमिटेड रखा जाता है, तो आपको इवन साल के ख़त्म होते होते बैरल पर रेट $90 को भी क्रॉस करता हुआ ज़रूर दिखाई देगा। तो गाइस यहाँ पे पेट्रोल और डीजल के रेट फिर से बढ़ने वाले हैं, तो आपको इसके ऊपर भी नज़र बनाए रखना है। और अगर बात करें तो फॉरेन इनफ्लो और आउटफ्लो के बेसिस पे इस बार FIIs ने लास्ट वीक ऑलमोस्ट 6,092 करोड़ का इक्विटी शेयर्स में सेलिंग किया है, जबकि हमें DIIs के साइड से यहाँ पे मार्केट में थोड़ी बहुत सपोर्ट लौटता हुआ देखने को मिलता है। DIIs ने इस बार ऑलमोस्ट 4,300 से भी थोड़ा ऊपर बाइंग किया है और इवन रिटेलर्स के साइड से भी मार्केट को थोड़ी बहुत सपोर्ट हमें आता हुआ देखने को मिलता है। लेकिन कुछ कंसर्निंग चीज़ हमें आगे दिखाई दे सकती है, क्योंकि रिसेंटली यूएस का जो ट्रेजरी बॉन्ड यील्ड रेट है वो 1.56% तक हमें बढ़ता हुआ दिखा, जो कि लास्ट जून के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा है। और अगर फेड का जो नियर रिसेंटली जो कमेंट्री आई थी कि इस साल के एंड होते होते, अदरवाइज नेक्स्ट मार्च से अप्रैल के बीच में अगर टैपरिंग शुरू होता है, यानी बॉन्ड बाइंग अगर कम होने लगता है और इंटरेस्ट रेट अगर इससे यहाँ पे बढ़ने लगता है, तो हमें FIIs India जैसे डेवलपिंग कंट्री से अपना कैश को, अपने इक्विटी को सेल ऑफ करते हुए दिखाई दे सकते हैं। सो गाइस इसकी वजह से मार्केट में आपको थोड़ी बहुत करेक्शन देखने को मिलेगी, लेकिन अभी भी मैं बोलूँगा कि आपको पैनिक सेलिंग करने से अवॉइड करना है और आप अभी भी अपना पोजीशंस यहाँ पे एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ आगे होल्ड करना कंसिडर कर सकते हैं। और फाइनली अगर बात करें तो यहाँ पे Q2 earning session शुरू होने वाला है नेक्स्ट वीक, नेक्स्ट फ्राइडे से, और फ्राइडे को यहाँ पे मार्केट our close होने के बाद इंडिया की लार्जेस्ट IT company TCS अपना Q2 results हमारे सामने रखेगी। और जैसा कि मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि लास्ट ईयर के मुकाबले हमें इस बार ज़रूर थोड़ी बहुत इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा, लेकिन अगर बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे तो आपको इसमें एक फ्लैट ट्रेंड दिखाई दे सकता है। सो इसके बेसिस पे थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग आ सकता है, तो आपको इस चीज़ को आगे ज़रूर कंसिडर करना होगा। इसके बाद हमें Infosys और Wipro जैसे कुछ कंपनीज का प्रॉफिट Q2 results publish होते हुए दिखाई देंगे, तो आप भी उन दो कंपनीज के ऊपर यहाँ पे अपना नज़र आगे बनाना कंसिडर कर सकते हैं। और गाइस सबसे बड़ी बात यहाँ पे Affle इंडिया का स्टॉक स्प्लिट होने जा रहा है। 7 अक्टूबर को इसका जो स्प्लिट है वो यहाँ पे कंप्लीट होगा। 1:5 के स्प्लिट होने के बाद अगर आपके पास इसके कुछ शेयर्स हैं तो वो ऑलमोस्ट 5 टाइम्स होते हुए आपको दिखाई देंगे। और इससे पहले स्टॉक में हमें एटलीस्ट 4 to 5% का एक रैली यहाँ पे आता हुआ दिखाई दे सकता है। तो गाइस इसके बेसिस पे एक छोटा सा हम पोजिशनल ट्रेड इसमें कंसिडर कर सकते हैं, लेकिन ये प्योरली आपका रिस्क और रिवार्ड को देखते हुए आपको प्लान करना है। तो गाइस आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। और तब तक अगर आपने हमारे चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो ज़रूर ज्वाइन कीजिए ऐसे मार्केट अपडेट्स हर दिन पाने के लिए, और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको नीचे देखने को मिल जाएगा। एक्सक्लूसिव स्विंग और पोजिशनल ट्रेड्स के बारे में जानने के लिए आप हमारा डिस्कॉर्ड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं और मेंबरशिप प्लान की डिटेल्स आपको नीचे देखने को मिल जाएंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, और तब तक के लिए thank you so much and I will see you in the next one.